Maharashtra में कोविड केस कम होने के साथ ही उद्धव सरकार अब मौजूदा प्रतिबंधों को कम करने पर विचार कर रही है। सूत्रों के अनुसार महाराष्ट्र में चरणबद्ध तरीके से प्रतिबंधों को हटाने पर चर्चा चल रही है। अगर सब प्लान के मुताबिक हुआ तो एक जून से यहाँ अनलॉक प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। हालांकि पिछली बार से सबक लेते हुए सरकार फूक फूक कर कदम रख रही है। ऐसे में अनलॉक को लेकर तस्वीर पूरी तरह साफ नहीं है। फिर भी अनलॉक के पक्ष में कई ऐसी बातें हैं जो इसे जल्द ही साकार कर सकती है। मुंबई में 24 वार्ड में से अब सिर्फ 10 वार्ड में कंटेनमेंट जोन रह गया है, जबकि 14 वार्ड कंटेनमेंट जोन मुक्त हो चुका है, जबकि 7 वार्डों में एक भी माइक्रो कंटेनमेंट जोन नहीं है। वहीं एक वार्ड में एक भी सील बिल्डिंग नहीं है। मुंबई में सिर्फ 44 कंटेनमेंट जोन एक्टिव है, जिसमें से करीब दो दशमलव तीन तीन लाख लोग रहते हैं, जबकि कोरोना मरीजों के ठीक होने के बाद अब तक दो हज़ार सात सौ सैंतालीस कंटेनमेंट जोन रिलीज़ किए जा चुके हैं। चार चरणों में हो सकती है अनलॉक प्रक्रिया। पहले चरण में खुलेगी दुकानें। सूत्रों के अनुसार महाराष्ट्र में चार चरणों में अनलॉक प्रक्रिया का फैसला किया जा सकता है। पहले और दूसरे चरण में दुकानों पर निर्णय लिया जा सकता है। मानसून के चलते सरकार इसे लेकर गंभीर है। माना जा रहा है कि मेंटेनेंस और मानसून से संबंधित दुकानों को खोलने की अनुमति दी जा सकती है। ये भी कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र में इन दुकानों को खुलने के समय को बढ़ाया जा सकता है। वर्तमान में कई दुकानों को सोमवार से शुक्रवार सुबह सात बजे से ग्यारह बजे के बीच ही खोलने की अनुमति है। अब ऐसे खबरें सामने आ रही है कि दुकानों का समय बढ़ाकर नौ बजे से शाम पाँच बजे तक किया जा सकता है। दुकानों के अनलॉक के साथ एसओपी भी तैयार किया जाएगा ताकि संक्रमण का प्रसार फिर से ना हो। तीसरे चरण में बार रेस्टोरेंट खोलने की तैयारी है। तीसरे चरण में सरकार रेस्टोरेंट, बार, वाइन शॉप को खोलने की इजाज़त दे सकती है। उसके लिए एसओपी भी होगी और साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग को लागू करने के उपाय भी होंगे। रेस्टोरेंट कितनी क्षमता तक खोले जा सकते हैं, इस पर फैसला किया जाएगा। राज्य में बीते कुछ दिनों से दुकान बंद होने की वजह से व्यापारियों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। उम्मीद जताई जा रही है कि अगले महीने सरकार दुकानों को खोलने का फैसला ले सकती है। चौथे चरण में खुलेंगे लोकल और धार्मिक स्थल। अगर चीज़ें ठीक रही तो बाकी बचे हुए प्रतिबंधों को चौथे चरण में हटाया जा सकता है। चौथे चरण में सरकार लोकल सेवा, धार्मिक स्थलों को खोलने की मंजूरी दे सकती है। इसके अलावा जिन जिलों में लॉकडाउन या कड़े प्रतिबंध लगाए गए हैं, वहां पर हालत को देखते हुए फैसला लिया जा सकता है। हालांकि सीएम उद्धव ठाकरे ने पिछले दिनों साफ कहा था कि वह अनलॉक पर फैसला लेने से पहले दस बार सोचेगी। दरअसल पिछली बार कोरोना नियंत्रण में आने के बाद महाराष्ट्र में अनलॉक की प्रक्रिया तेजी से हो गई थी। इसके चलते दूसरे लहर में पहले से भी ज़्यादा तेजी से संक्रमण हुए। सीएम ने पिछले दिनों रत्नागिरी दौरे पर कहा था कि कोरोना में कमी आ रही है, लेकिन इस संबंध में मैं कुछ बोलूँगा नहीं। पहली लहर का हमने सबक लिया है।
राज्य के राहत और पुनर्वास मंत्री विजय वडेट्टीवार ने बताया कि लोकल ट्रेनों में अगर सभी यात्रियों को अनुमति दी गई तो भीड़ बढ़ सकती है, इसलिए अगले पंद्रह दिन तक सभी को लोकल में सफ़र की इजाज़त नहीं दी जा सकती। मंत्री ने कहा कि मुंबई में कोरोना मरीजों की संख्या घटी है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि कोरोना खत्म हो गया है। अत्यावश्यक सेवाओं के कर्मचारियों के लिए लोकल सेवा सीमित करने का असर अब दिखाई देना शुरू हो गया है, इसलिए फिलहाल सभी के लिए लोकल यात्रा सुलभ करने का कोई विचार नहीं।